पहले कख्च में बैठके जाने कौन सी योजना बना रहा था अब बार बार द्वार की और देख रहो है चल क्या रोह है इसके मन में कबसे बुलारा आप क्यों नहीं रहे हो आप आप बुलाएं और कुबेर ना आएं ऐसा कैसे हो सकता है प्रभू कहिए किससे भेट करने हैं अपने भगवान से आप से ही भेट करनी है नंद राज जी प्रणाम प्रणाम? ग्राहकी तो विग्रेता का भगवान होता है ना? वो क्या है? मैं घर-घर जाकर रत्न और आभूशन बेचने का कार्य करता हूँ तो आप स्वणकार हैं? हाँ चमा करना हमें अभी कच्छू न चाहिए आप जा सकते बाबा देख तो लो क्या पता कच्छू विजेश हो इनके पास? वैसे मैया ने अभी अभी हूँ माला नहीं काथी को दी है अवस्य बाबा और लल्ला दोनों ने मिलकर कोई उचना बनाई है स्वणकार जी आपके पास मी प्यारी से मैया के लिए कोई विशेश होर होगो? पच्छू विशेश हो तो ही दिखाना हमारी राज राणी का मन जीतना इत्ता असान ना है ना ना इसकी कोई आब सकता ना है क्या आपको सच्ची में ऐसा लगतो है कि मैं एक माला के कारण क्रोधित हूँ? हाँ? जे तो बालाक है पर आपने ऐसा कैसा सोच लिए हो? क्या मैं केवल बस्तुओं से प्रेम करती हूँ? और उस पर से स्वाणकार को बुला करके स्वांग भी कर रहे हूँ? राणी जी सत्य तो यह है कि आप बीच में मती बोलिये स्रीमान यह सुदम मैंने ना बुला है स्वाणकार जी को मैं जानतो हूँ तुम्हारे क्रोद का कारण क्या है? आपकी मज्या से तो मुझे भी भै लग रहा है प्रबू ना जाने कभी यह साक्षात मादुर्गा बन जाए आप पे तो तनिक भी भरोसा ना है मुझे बलकि पूरा विश्वास है कि आपने भुलाया है नहीं जब भी ऐसी कोई बात होती है ना? आप काना के साथ मिलकि जे ऐसी यूजना बनाते हो नहीं, मैं इनके बुलाने से नहीं आया हूँ मैं श्री नारायन की इच्छा से आया हूँ श्री नारायन की सौगन मैंने सोचा कि यहां आकर एक दो हार तो बिखी जाएंगे और यहां व्रिंदावन की रानी जी जो रहती है अत्ती मत करो कुबेर जी स्वनकार जी ऐसी बात है तो आप ठैरो मैया ने मुझे सिखाया है कि किसको अपने द्वार से निराश्णा बेज़ो चाहिए अरे पत चुनता मती करो इन्तिक रोज में भी प्रेमी छिपा होतो है बात अनौ की है यह इसलिए आपको यह अनोखा पूला बहार दिखाओ मैंने क्या समझाया था और इसने क्या समझ ली अरे मेरा जेर थोड़ी था कि वो पहार देकर अपनी भूल को सुधारा जा सकतो है यह देखे नंदराजी ना यह ना यह भी ना चलेगो इसकी तो शोभाई निराली है ओहो स्वनकार जीद मैया को यह से बिल्कुल अच्छा ना लगेंगे कुछ विशे दिखाओ ना कछो अनोखा कितना सुन्दर हा रहे पर जे स्वनकार कानहा को उसे दिखा क्यों ना रहे वो तो मेरे सभी वस्रों के साथ जचेगो फोट खिलेगो मुझे पर नकार ही आप ये वाले दिखाओ मैया के लिए और आपके लिए क्या राजकुमार मुझे बस एक मोती देद्वा आप बस किवल एक मोती हाँ ये राने जी के लिए माला और ये राजकुमार जी के लिए मोती वनकार जी मल्यत ने कर जाओ हाँ प्रभू के दर्शन मिल गए और क्या चाहिए मुझे जो ठीक लगे वो दे दीजिये प्रडाम लो मैया पताओ कैसो है सुनो जी अपने लला को समझा दो यदि उसे लगतो है कि मैं उपहार की भूकी हूँ तुझे उसकी भूल है अरे उपहार ना है मैया ये तो साक्स है कि मुझे ये भूल समझ में आ गई है और ये भी समझ आ गयो है कि कैसे आज मेरे कारण मेरी महियां को लजित होना पड़ो। ये साथ से इस बात का कि मैं सची में छमा मांगरू। कि मेरे कारण आपको इत्ता दुख पठो है। ये इस बात का भी शाक्ष्य है। ये मैंने अपनी भूल से सीख ली है। कि मैं यादी कच्छू अनुशित कार्य करते हूं तो पहली अंगोली मेरी मैया के उपर उपती है। तुझे जे आभास होनों चाहिए कि जो हूँ वो अनुचित है। फिर तुझे अपनी भूल से सीख लेनी चाहिए काना। और इस ये इस बात का शाक्सिय है मैया कि मैं अपनी भूल सुधारना चाहतू हूँ। जो हूँ चुको है उसे तुम्हा बदल ना सकते हूँ। और कम सी कम भूल माला तो बदल सकते हूँ जो आपने नई काकी को दिया। और चौथी बात, अविलम अपनी भूल सुधारने का प्रयास करनों चाहिए इन सब का साक्षे होने के साथ साथ कि मैं वचन का प्रतिक है महिया कि मैं आज के बाद फूल कभी ना करूंगो तुम्हें विश्वास तो ना होगो पर मैं कहे देता हूँ कि जो कुछ भी कर रहो है जो कुछ भी कह रहो है उसमें मेरा रत्ती भर भी योगदान ना है अब तो मैंने वचन भी दे दो मैया अब तो सिकार कर लो ना इसे आपको जो अच्छा लगा था वो ही हार लेकर आयो फिर बिना लो गया इधर आप तुझे कैसे पता चलो कि जेही वाला हार मुझे सबसे अच्छा लगो एक लल्ला को अपनी मैया की रूची पता चलनी चाहिए ना अब तो क्रो छोड़ दो ना मैया मान जाओ ना पर जे अंतिम अफसर है लल्ला यदि फिर से कोई गोपी ने तुझ पर आरोप लगाओ न तो इसा ना होगो मैया आप चिंता मती करो उसके लिए भी सोच के रखो है मैंने चोरी तो काना ने हमारे घर पे भी की थी इसने हमें कच्छो ना दियो जे एक मोती तो किस-किस को देगो मैया वनमें आपने ही कही थी ना इई बीड से पूरा व्रिक्ष उगातों है तो तू इस मोती को बोएगो? हाँ, जो उस मोती को बोएगो, उसमें से व्रिक चुगाएगो और जब उसमें मोती आएंगी, तो जिस सारी गोफियों को देगो ना लल्ला? आपने तो मेरा मन पाल लियो मैया अरे, पर... मैं परिहाज कर रहे थी लल्ला? मोती व्रिक्च पे ना उखते? क्यों ना उखते मैया? जब छोटी सी गुठली से बड़ा साम का ब्रिक्च उख सकतो है ये शार जामू नुख सकते हैं तो मोती क्यों ना उख सकते हैं? लल्ला बीच से केवल फल और फूल उखते हैं मोती ना पर मैया अपनी तो कही थी शी नारायन का नाम बेने से सकतो चमबब हो जाता है तो फिर ये क्यों ना होगा? नारायन के नाम में तो बहुत सारी शक्ती है है ना? हाँ परूँ सुदा जीवन की सीख करने से ही मिलती है जब करेगो तभी सीखेगो हम केवल इसकी सीखने में सहायता कर सकते हैं है ना? मैय बाबा होगो कल सुवा हमारे आंगन में मोच्यू का ब्रिक्ष मिलेगो देखना आप दोनो चला आजा करेगो मासा 7 अपोरी प्लोफ चर्भी मासा 9 जा इसकी सीखनी मासा 9 कश्ड़ ये नाराएन, जे कैसे संबाव है? सुनो जी! जदे देखो? क्या हो यह सुदा? क्या होगो काना? सुभा सुभा आप चाथी चीना यहाँ सेफ़ मैं कच्छू ना कच्छू दू? देखो कितना विसेज हुपा रहे हैं मिर्पार जे तो मोती है मोती हो खपराच पर जे तो असमव है ना? लो आप सभी तू कहती हो मैं बात अधिक प्रस्न पूछते हूँ अब देखो आते ही सब के सब प्रस्न पूछने लगे अब खड़ी रोगी कि आगे बढ़के मूती भी लोगी तूलग शपकी आओ ना कर दो कर दो कर दो हमारी इच्छा पूरी हो गई काना के हाथ से उपहार मिलगो हमे प्रभू ये चमतकार तो सभी के सामने कर दिया आपने कहीं इससे आपका सत्य मईया को पता तो नहीं चल जाएगा ये तो सच्ची के मोती है वैसे ही जैसे स्वर्नाकार के पास होते हैं व्रिंदावन में जब से आये हैं कोई न कोई चमतकार तो हो ही रहो है आवसे हे किसी बहुत बड़ी देवी का असरवाद प्राफ्थ है सस्थान को देवी का असरवाद या फिर हमारे कानह का कहीं सच्ची में कानह चमतकार तो नहीं है मैंने कहा था न प्रभू हर्स गए जेवरिच अबसे ही कानह ने वोय होगो है ना जीची आप तब भी ना बिना सकते जाने ही बोलने लगती हो ये मेरा चमतकार ना है ये तो देवी का चमतकार है कौन सी देवी का? मेरे मैया अर्थात आपकी ये सुधा देवी का जे क्या क्या रोय कानह? सत्या ही तो कह रहूं आप सभी बताओ जब हम गोकुल से विंदावन आ रहे थे तो किसने कही थी? कि विंदावन में सबको गोकुल जैसे सुधा मिलेगी? ये सुधा ची ने और यहानी के बात भगवान शी गनेश का स्वर किसको सुनाई दिया था? ये सुधा ची और कर गिसने कही थी? हमारा काना मोती को बीच की तरब होएगो? तिर उसमें सिर बड़ा सा व्रिक्ष उगेगा और उसमें मोती आएंगे? ये सुधा ने? आप भी तो मैया हुईना में जो मक्कारी ये जो कहती है सत्य होके ही राचवा है कुछ भी उल्टा सीधा हांके जा रहो है मैसेज असोदा जी काना कहे तो सत्य रहो है तुम भी इसकी बातों में आगे सुलच्छना अरे जे तो सारे संजोग जोड़के बस अपनी बाते सिद्ध करने का प्रयास कर रहो है मैं कोई देवी ना हूँ मैं तो बस साधारन सी मैया हूँ और जे मेरा साधारन सा लल्ला है पर ये मोधियों का बिरच चमक्कार है ना पक्की बात है लगता है किसी ना किसी देवी देपता का आशिरवाद है इस सिद्धाम को उस सब तो मैं ना जानती पर हां स्री नारायन का असरवाद तो अवस्य है जे सब का ऱल्ला है मैं जानता हूं कि आपने इनी प्रतिक्सा करी है। कोई प्रभू। आसिरवाद नहरायन का हूं या देवी देवताओं का। हम धन्यवाद तो तुझे ही कहेंगे काना। काना, बहुत बहुत धन्यवाद। इतना अच्छा उपहार दिया है। अच्छा जी जी, अब हम चलते हैं। नारायन नारायन। नारायन नारायन। मैया ने इतना सब छूओ है। यदि सारी तरकाया उंग गए। तुम्हारा करते वन बन जाएगो बाबा। मा, तुम्हारे हाथ में चमतकार है। तुम देवी हो। काना, अरे देख क्या रहू है। देवी खड़ी है। आसन ने करा। जा। बिच्छा बिच्छा बिच्छा। अरे। अतारो दीवी मा, आसन घ्रहान करो। अरे ना। आप भूजन ना मनाएंगी। आपको तो भोग लगेगो। और वो, मैं और काना मिलकर मनाएंगे। अर्ष इनवाइंगे। धर्थादेश फिर्षारते राले ठीब भाड़ी करे आरो देख यही हो कि अरिखते हुआदेश भाल–आपकोर्द भाल–ँजए क्यून जातना कि पूल कहां से अब है रख जाए उनका भे समात हो रहा है किसका प्रभू और हो भी कौन सकतो है मुली हाँ वो है वो विन्दा देवी अब और प्रतीक्षन नहीं कर सकती कब दर्शन देंगे प्रभू कब आएंगे आप कि इस से अब है प्रूल जानता हूँ तुम सब को किसने भेजा है चाकर विंदा देवी को मेरा संदेश दो मैं कल उनसे मिल ले आऊँगा ये बचन है मेरा सदैव की तरह आप इस बार भी सही थे प्रभू प्रिंदा देवी ने ही भेजा था इन सब को प्रभू आपने बचन तो दे दिया पर मैया की आग्या के बिना कर कैसे जाएंगे आपन ये समस्या तो है वुल्ली पर इसके समाधान के लिए मुझे आफ सकता है पिंदा वन की सभी गायों की आज राट का समय है आप सब के पास मेरी साहता करो गायों मैया सारा चारा राट बर में समाध कर दो ये नहाएंग चेप चेप कैसे सम्भाव पतो नहीं माराच जब हम समेरे आए तो सारी गईया और बच्छडे पहले ही से खुलेते इन्हें देखो तो साही ऐसा लगर होई कि जैसे भरपूर पेट चारा खाके अब बिस्राम कर रही हो तुम्हारा कहनेगार्थ जे है कि जे सब्ता भर का चारा एक साथ खा गई धन्यवाद काओ मयाओ जी देखो नंद आच आपकी बात पर सबने कैसे हामी भरिये जैसे अपनों दोस्ट सुकार करो है नंद व्रिन्दावन के हर घर की यही कता है सबी घरों का सारा चारा खा गईये गईया है अवसे ही किसी ने रात को इनकी इरसियन को खोल दिया था अवसे ही किसी ने रात को इनकी इरसियन को खोल दिया था अवसे ही किसी भूत प्रेत या पिसाच ने करो है यह सब हाँ भूत प्रेत पिसाचों के पास तो और कच्छु कार्य है ही ना रात में गईयाओं और बच्छों को खोल के चारा खिलाते फिर क्या मौसी ना, मुझे लगतो है जे किसी नटखट की सरारा थी और मैं तो अच्रच इस बात पे हूँ कि कि जह हमारी गईयाओं और बच्छडों ने सारा का सारा चारा एक रात में क्यासे समाप्त कर दियो मैं भी जही सोच रही हूँ अब असे गाओं मैं आएं फुरक्षा काकी से भी अधी भूकी रहे होंगी तू बस मेरे भोजन पर ये दिश्टी रख पतो है जब सिवरिंदावन आई हूँ तूर्बल हो गई हूँ तब तो आपको गईयाओं से भी अधिक भोजन के आप सकता है काकी तो मैं भी आपकी नहीं गईयाओं की भोजन की बाग कर रहा था अब तो सारा चारा समाग थोगो है अचानक से उनके लिए चारा कहां से आईगो समस्य तो सच्ची में विकट है पर समाधान हो गयो हमें व्रिंदावन के वन में भीतर तक जानो होगो और गईयाओं के चरने के लिए एक सुरक्षित स्थान खोजनो होगो और ये कार्य हमें आज ही करनो है योजना सफल लग गई विंदा दीवी मैं आ रहा हूँ आपसे मिलने आपके आने की सूचना मात्र से ही मेरा रिद्धय प्रफुलित हो गया है प्रभू आपके दर्शन से मैं धन्य हो जाऊंगी तनिक सीगरता करो सब गउदुली वेला से पहले वापस लोटनो है हम सबको सब तयार है हाँ हाँ हम सब तयार है नलगाई हाँ बाबा मैं वे तयार हूँ चलो मया कहां? मया वन और कहां? कहां को चड़ाने जा नहींगि ना? ना, तू कहीना जा रहो है? जे लोग बहुत भीतर तक जा रहे हैं वन में नया स्थान है, यहां की चुनोतियां, कठिनाईयां, इन समसे अनभेक्या हैं हम जाने बालों को के लिए सुरक्षी थे की ना जल्दी चलो, विलम बहु रहा है लो जी मैया ने तो सारी योजनाई चपट कर दी अब विन्दा दीवी को जो वचन दिया है, उसी कैसे निभाउन है? मेरे प्रभू आने वाले हैं, मुझे उनके स्वागत की तयारी करने होगी सुनका ना, इक कारे करे? ना, आप मेरी बात ना सुनती, मैं भी आपकी बात ना सुनोंगो इत्ता क्रोध, क्यो रे? बन जाके क्या करना था तुझे? मिलना था मिलना था? बन में, किस से? ये क्या बोल दियो मैंने? फीड से फसगो बिच्छों और लटाओं से हर्बोस से, हिरन से किलाडी से, वाना नमराद से सम मेरी प्रतिक्षा कर रहे होंगे ना? हाँ, जैसे पूरा का पूरा बिंदावन का बन तुझ से ही मिलने की तो प्रतिक्षा कर रहे है आपको कैसे बताओं मैया? बिंदा देवी, स्वेम मेरी प्रतिक्षा कर रहे है अच्छा ठीक है वन किसी और दिन चले जाएंगे उनसे मिलने पर आज मैया और लला बहुत सारे खेल खेलेंगे बहुत आनन्द उठाएंगे पता कौन था खेल खेले? कर तो छमाप त्रोटिको मेरी भूल भी जाओना त्रोट का उकान हा? ऐसे दूर जाओना ओ कान हा अपनी मैया को रितैसे लगाओना ओ लला मेरे मान जाओना कान हाँ मान जाओना मैंने तो कित्ते तुम्हे तक बनाया थाम बैया को जब यह रूट करे थी पर यह तो इस्टी सिगराई थांगाई मेरे तोरी अधनी एव जिए बोग बोग दिए, तो जोगदा करना, ग्राओा करना, झालाँ बोग प्राओारी करना, अाज भी जाराँ करना, पिर टाराँ करना, करना भी एमान मेंशा करना दोग दिए ! अ... हम कोई नोया केर खेर रहे किया का न मैं तो आप से क्रूदित था मैया कोई खेलना खेलना मुझे तो बन जानो है आप ना जाने दोगी तो मैं सेम चल जाओं अपने सखाओं के साथ प्रयास भी मति करियो लला और तुम सब भी तुम में से कोई भी बन जाने का प्रयास ना करेगा समझाई हाँ अच्छा लला मैं तुझे वचन देती हूं अगली बार जब बन जाओंगी ना तुझे साथ लेके जाओंगी बलकी मैं जब भी बन जाओं तुझे मेरे पीछे पीछे आ जाईओं बस मुझे पत्तु है मैं ऐसा करूंगो तो आप मुझे खर पे ताटके बैठा दोगी ना लला पैने वचन दियो ना मैं जब भी बन जाओं तुझे मेरे पीछे पीछे आ जाईओं पर हम चाहेंगे कब अब उसका निर्णे बाद में करेंगे लला अभी तुम सब बताओं खाने के लिए कच्छु लाओं अरे मुझे तो आज है जानो है माईया मीटे बुए हाँ मीटे बुए ठीक है तुम सब यही प्रतिक्छा करो मैं गरम गरम पुए लेके अभी आई आप इतने दुखी क्यों है प्रभू फ्रिंदा देवी से कह दीजिये कि वो थोड़ी प्रतिक्छा और कर ले यह तो प्रतिक्छा कर लेगे मूल्डी पर कंस मामा नहीं करेंगे यदि उसने मुझ पर द्रिष्टी रखी है तो इसका हर्थ है कि अनुशासन में कमी है किंटो अब जो मैं करने जा रहा हूँ उससे उसको अधिक आनन्द आएगा महराज आपने यह यह तो हमारा सर्व श्रेष्ट गुप्तचर था तर्व श्रेष्ट गुप्तचर तो एक भी ऐसी गुप्त सूचना नहीं ला सका जिसका प्रयोग नवस मिश्णु अफ्तार के विरुद्ध कर सकूँ तुर्जान तुमारा दायत वह बढ़ गया है अब तुम्हें इससे भी अधिक उत्तम गुप्तचर ढूड़ना होगा अन्यता इसके स्थान पर अगली बार तुम होगे क्या हुआ काना तुम्हें मिटे कुआ नहीं काने मुझे बन जाना है दाओ चलो ना सब चलते हैं पर हम तो प्रति दिन जाते हैं काना वैसे भी वहाँ जामुन के व्रिक्ष के अतिरिक कुछ विशेशना है वाके वन में मैंने तो इत्ते बड़े बड़े वन देखिया कि क्या बताओं एक बार केले के छिल्खे को खा के कह रहे हो किस स्वादना है पहली मत बुझा काना क्याना क्या चातो है वो बता यही तुम सबने जो देखो है न वो विंदावन का बाहरी भाग है असी वन तो बीतर है खेराई में जा आज काओं के बड़े बड़े लोग गई है बाबा क्या दे थे वाकेवल चामुन के वरिक्स ना और धेड़ सारे मीठे फलों के वरिक्स है इतना कि पेड़ भर जाए पर मन ना भर है आपको पसू प्रिया है न दाओ एक से बढ़के एक पसू है विंदावन में इत्ते छोटे से लेकर इत्ते बड़े बड़े है प्रेम से बात करो तो आपकी बोली भी समझेंगे और बात भी मानेंगे भूल जाओ काना जब छोटी मा ले जाए तो ही उनी के साथ ही जाना हमें तुमारी तरह उखल से बंद कर दंद पाने में कोई रूची नहीं है पर दाओ माया ले जाएगी तब तो चलूगे ना हाँ स्वेम भी चलूँगा और इन सब को भी लेकर चलूँगा वहाँ पुछ पे छोड़ दो दाओ आप सब तो वही करो जो मैं कहता हूँ कहां चलेगा सब के सब अन्हा बल्राम अरे मैया ने स्वेमी टुकाई थी कि वो बन जाए हम सब उनकी पीछे पीछे जा सकते हैं तो चलो अब कान्हा कहां है लल्ला कान्हा सच्ची में बहुत सा रातियों को वन को स्थान है क्या अकेले जाने का बहुत तंग करने लगो हैं अब उसे फिर से दंड देना पड़ेगो हे नारायन आगे तो इतना घोर घना वन है कई कच्चू हो जाए तो कई कोई पसू सामने पड़ जाए तो इतना सा तो है तने इक में भैना लगो एसे भै कैसे लगतो रक्षा के लिए आप खोना मैया आगे आगे लल्ला पीछे पीछे कान्हा तन्हा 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 प्रभू मेरी प्रभू आगे तन्हा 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 बालक घर में ही थे मैं तन्हें पूए बनाने के लिए गई और जब लोटके आए तो सब जा चुके थे कान्हा ना मिल रहो है गाउं के सारे बालक ना मिल रहे और आपको कच्व अंदर ही ना पड़ रहा है ना रायन आपका बहुत बहुत धन्यबाद मैंने मना किया धाना फिर क्यों आयो तु यहाँ हाँ मैया मैया हम सब अपने आप थोड़ी ना आये आप ही तो लेकर आई हमें मैंने क्या हूँ हमें तो बन का रासता भी ना पता था हम तो अपने पीछा करते-करते आए अरे पर मैं तो तुम सब को डून रही झी और पीछे-पीछे आए तो मुझे रोका क्यों ना आप इन्ना तो कहा था मैं जब भी बन जाओ वो अपने आप मेने पीछे-पीछे आजायो मैं जब भी मन जाओ वो मेरे पीछे-पीछे आजायो बस और आपने मचन भी तु दिया था ये ऐसा करे तो आप डाट ना लगाओगी पर आप तो मेने पूरे गाओं के सामने कान पकड़के खड़ियो मुझ से चाला की करतो है अब ही बताती हूं तुझे रोक लला रोक लला लला रोक लला मैने लला लला रोक रोक नाना मैया फिर से दढ़ना तो घर चल बताती हूं ऐसे अच्छा ही हो नो जो काना आपको यहां ले आयो विंदावान आने के बाद आप दुर्बल हुईयो कि ना हुईयो आपके कानों की सक्ति अबसे दुर्बल हुगे है शुलक्ष्ना काकी एक बार मैं सुनाई ना पढ़ा अब फिर से सुन लियो मैं मैया को ना लेकर आयो जी लेकर आये हमें लला यह सुदा बालक है जे खेलने दो और वैसे भी जेस्थान सुरक्षित है किसी भी मासा हरी पसू के यहाँ चिन ना मिले बालकों के बाढ के बाहर ना जानो है बीतर ही खेलना समझ में आई बात आँ समझ में आई काना जालो जाओ जाओ जेलो बोला बंसी बालकों का ध्यान रखना चंता मती करो भापी कही न जाएगो काना तुझ जानती है ना उसे कस्तूरी इसके पाओं एक स्थान पर टिकते ही ना है बुला बंसी है ना यहां द्रिश्ची डखाए हुए आप चलो हमारे साथ और आपको ऐसे ऐसे फूल डिखानो है जैसे आज तक न देखे होंगे चलो और आपको पता है प्रिंदा वर में बहुत ही दुरला फूल मिलतो है हाँ चलो बुला देखो ना कित तो प्यार है ना जमा करना मैया विंदा देवी को दिया वचन निभाने के लिए एक सरारत और कंडी पड़ेगी मुझे क्या होगो क्या सोचे लगो एक आना यही कित्ते दिन हो गए हमने लुकाची पेगा खेला खेलो है ना अरे हां यहां यहां तो छुपने के कित्ते सारस्थान है क्याना तो दाओ ले हम चुपते है आज तो चुपके मुझे जानो ऐसे खाओ पर जब तक दाओ है यह संभव ना है तो जाओ फिर मैं ना खेलूंगो हर बार दाओ मैं ही रहते हूँ आज मैं चुपूंगो दाओ लेंगे आज की दाओ हां तो ले लूंगा ऐ लगता है क्या मुझे जटकी बाजाते ही सबको ढूण लूंगा ऐसे हसलो हसलो अब तो सबसे पहले तुम्हे ढूंडूंगा काना जाओ तुम सब छुपो एक बलराम की आखे अनेक ओ चतुर वही जो बलराम से चुप पाए जो कहा गये सारे के सारे जिन्ता मती करोज सुदा जी चुपन चुपाई खेल रहे सब के सब हो देखो दस अब बस मैं आ रहा हूँ अधिक देर तक छुप नहीं पाओगे सब एक एक करके मेरे हाथ आओगे आपने वन में प्रवेश्टो कर लिया है प्रभू पर अभी भी आपकी ये व्रिंदा आपके दर्शन से वंचित है अब आभी जाईए प्रभू मैं तो कपसे यही हो विंदा देवी क्रिश्ण, क्रिश्ण, हरे क्रिश्ण, क्रिश्ण, मुरली बनो, हरे क्रिश्ण को पाला, को विंदा, ये ता मुदरा मुझे शाक्षात दर्शन देकर, आपने मेरे उपर बड़ी खृपा की है, प्रभू आपसे मेरा नाता बहुत पुराना है, विंदा देवी तो फिर मिलने कैसे नाता मैं? मैं कुछ समझी नहीं, प्रभू आपके बारे में तो सारे चकत को चाड़ना चाहिए महराज कैधार की पुद्री विंदा, जो अपनी भक्ती से गोलो की अधिकारी बन गई थी यहाँ इस इस्थल पर अपनी तपस्या से आपने मुझे प्राप्त किया था तब यहाँ कुछ बे नहीं था नहीं पमामू नाराय नाया आखे खोलो भरिंदा आखे खोलो भरिंदा आँखे खुलो व्रिंदा प्रभू आप मैं तुम्हारी तपस्या से अत्यंत प्रसन्न हूँ अपनी साधना से बंजर भूमी को भी उपजाव बना दिया है तुमने रिक्त पड़े इस्थान को हरे पुरे वन में परिवर्थित कर दिया है तुमने और अब तुम इस वन का भाग बन चुकी हो व्रिंदा और ये वन बन गया है तुम्हारा अंग अब से युग युगांतर तक ये वन और इसके निकट का शेत्र तुम्हारे ही नाम से जाना जाएगा इस व्रिंदा वन में आकर जो भी भग तुमसे आग्या लेकर तप करेगा उसका तप तुम्हारे तप की तरह अवश्य सफल होगा अब से ये वन शेत्र पूजनिय होगा प्रभू एक भक्त को पूजे क्यों बना रहे हैं आप अब तुम केवल एक भक्त नहीं रही व्रिंदा व्रिंदा देवी बन गई हो व्रिंदा वन की स्वामीनी व्रिंदा वन की देवी नवचन देता हो द्वापर मैं फिर तुमसे भेंट करने आऊंगा और तब तुम मेरी लीलाओं की साक्षी बनोगी आज मैं या अपना वचन पूरा करने के साथ साथ एक स्वार्ट के लिए भी आया हूँ विंदा देवी मुझे आपके आज्या चाहिए आज्या नहीं प्रभू, आदेश दीजे कंज के राक्षेशों के वार्षे, वोको वार्षेओं को बहुत हानी पौचेटी मैं ना चाहता विंदा वन्ने भी ऐसा ही हो कंज के राक्षेश काओं तक पौट पाए उससे पहले की मैं यहां आपके वन्ने उनका सामना करना चाहता हूँ बस इसलिए आपके आज्या चाहिए थी मुझे ये तो मेरा परम सौभागे होगा प्रभू पूर्व काल में दिये आपके वच्चन के अनुसार मैं आपके लीलाओं की साक्षी बन पाऊंगी इत्ते समय तक एक ही स्थान में चुपने वालो में से ना है काना बोला बंसी हा रानी भावी काना कहा है रानी भावी काना तो अभी यहीं पर था ये बिस्ट के पीछे ही चुपा हुआ था जाने कहां से लगा हुए जै बहुत उदंड होगा वजी जिसके साथ साथ आपको एक और साईता करनी होंगी मेरी काना मेरी सत्तिया को मेरी दिव्याता को मैया से छपाना होगो आपको काना इससे बाते कर रहा था तू काना वो स्त्री कौन थी वो स्त्री कौन ची स्त्री यहां तो कोई भी ना है पर मुझे लगो मैंने किसी को देखा है काना कोई थी ना या काना हाँ छोटी मा कौन वात अनुचे छोमे पर फसारे होता हूँ पता नहीं छोटी मा पर जो भी थी बहुत सारी बेल और लत्ता हैं उनके तन से लिप्टी हुई थी और उनके पाउं बिलकुल इस व्रिक्ष के जड़ों जैसे थे या सुधा तुमने भी ऐसा ही कच्छू देख होता क्या मैं ठीक से तो ना देख पाई पर कोई तो थी भाबी लग तो है हमारे बलराम पर भी उजवल का प्रबाव हो रहो है मेरे लल्ला को बीच में क्यों ला रही है री मैं बड़बोली बात नहीं कर रहा हूं छोटी मा मैंने सच्च में काना को उनसे बात करते हुए दिखा था सच्ची सच्ची बता काना किससे बात कर रहा था तू इनसे इस बरेक्च से इस बात रही है अस्टे मती बोल्ट अस्टे क्यों बोलूंगा माया मैं तो आपका अच्छा लल्ला हूँ सच्ची मैं इनकी आज्या मान रहा था आज्या? लेकिन किस बात के लिए? अब हम गईयां को चलाने यहां आएंगे ना इसी वांचर चारा काट ले जाएंगे यही पेया मैं और मेरे सखा खेलेंगे, खाएंगे बहुत चारे अलग-अलग कारिय करेंगे वेंदा बंसे आज्या लेनी चीया ना बाबा? यह कहतो सीरो है? वो क्या यह व्रिक्ष तुम्हे आज्या देगा? हाँ दाओ, यह व्रिक्ष इस वन का भाग है और यह पूरा वन इस व्रिक्ष का अंग है थांधा, यह यह आज्या मिल गई हो तो चले गौजली से पहले घर पहुंचना है चलो दाओ चलो चलो दाओ कच्छो तो बचत्र था वहां पे, पर क्या? अलो झाल धौजन झाल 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 झाल